नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है चमतकारी टोटके में क्या आप जानते हैं कि रसोई घर में तवा और कड़ाई कैसे रखना चाहिए आज हम आपको बताने जा रहे हैं किचन के वास्तू टिप्स तवा और कड़ाई हमारे किचन की सबसे जरूरी चीज हैं अगर तवा नहीं होगा तो रोटी कैसे बनेगी कड़ाई नहीं होगी तो सबजी कैसे बनेगी तो आज आपको बताते हैं कि वास्तू के अनुसार तवा और कड़ाई का कितना महत्व है तो आप रसोई को साफ रखें, अगर कोई महिला गंदे तवे पर गंदी कड़ाई का इस्तमाल करती है, तो इसका सीधा प्रभाव पती पर पढ़ता है, इसके अलावा आपके घर के बच्चे या पती नशे में लिप्थ हो जाते हैं, तो मान कर चलें की ऐसा राहू के कुप प्रभाव के कारण हो रहा है, आप कुछ अन्य उपाय करने के साथ साथ रसोई पर भी ध्यान दीजिए, कहीं तवे और कढ़ाई के गलत तरीके से रखने की वज़े से तो नहीं हो रहा है, आईए आपको बताते हैं कि कैसे आप इसको ठीक कर सकते हैं, जब रात को खाना ब पहले एक दो या तीन इंच की रोटी बना लें, अब इस रोटी को ऐसी जगे रख दें जहां से उसे कोई जानवर खा सकता हो, ऐसा करने से घर की सारी नकारात्मक उरजा समाप्त हो जाती है, घर में सुक सम्रिद्धी बनी रहती है, और जब तवे का उपयोग ना हो तब उसे ऐसे रखें कि दिखें, यानि कि खुले में ना दिखें हो, तवे और कड़ाई को कभी उल्टा नी रखना चाहिए, तवा और कड़ाई जहां खाना बनता है उसके दाएं तरफ रखें, कभी भी खाना बनने के बाद उसे खाली चूले पर छोड़ ना दें, गर्म तव रसोई घर में रात की समय तवे को खड़ा करके कभी नी रखना चाहिए, तवे अकड़ाई को कभी उल्टा ना रखें, तवा और कड़ाई हमेशा दाहिनी तरफ होना चाहिए, तवे अकड़ाई के जल जाने पर उसे रात भर भीगा दें और सुबह पानी से अच्छे से उ और उसे अगर आप खुरच कर साफ करेंगी तो ये अशुब माना जाता है। तवे कड़ाई में कभी भी खाना छोड़ना नहीं चाहिए और इसके अलावा उसमें खाना भी नहीं चाहिए। तवे की पवित्रता का ख्याल रखें इससे घर में बरकत आती है। तवे कड़ाई को कभी भी जूठा ना करें, जूठी सामगरी ना रखें, घर में सफाई का बेहत ध्यान रखें क्योंकि ये बहुत जरूरी होता है। और इसके अलावा आपको बता दें कि धन के आगमन के रास्ते उतने ही आसान होंगे अगर आप इन बातों को मानेंगे तो। अब आपको बताते हैं कि किचिन के वास्तु के बारे में। ऐसा माना जाता है कि रसोई घर अग्णिय कोण में होना अच्छा है। अगर ऐसा नहीं है तो इससे घर में रहने वाले लोगों की सेहत खास तोर पर महिलाओं की सेहत पर असर पड़ता है। प्लैटफॉर्म पूर्व में और दक्षिन को घेरता हुआ होना चाहिए शुब माना जाता है। वाश बेसिन उत्तर में हो, भोजन बना दे समय आपका मुख पूर्व की तरफ हो, उत्तर और दक्षिन में बिलकुल ना हो। ये बातें मानने वालों के लिए ये बिलकुल सही बात होती है क्योंकि आपकी सेहत पर, आपके धन पर इन चीजों का असर पड़ता है। और आपको बता दें कि रसोई घर में पानी जो है पीने का पानी वो उत्तर पूर्व दिशा में रखना चाहिए। रसोई घर में टूटे-फूटे बरतन जाडू तो बिलकुल ना रखें। रसोई घर में एक्जोस्ट फैन लगाएं। और रसोई घर में स्टील या लोहे के बरतन के बजाए पीतल, तामबे, कांसे और चांदी के बरतन हो सकते हैं। लोहे के बरतन खाना पकाने के लिए सबसे अच्छे माने जाते हैं, रिसर्च कहती है कि लोहे के बरतन में खाना बनाने से भोजन में आईरन का तत्व बढ़ जाता है, और पीतल के बरतन में भोजन करना, तामबे के बरतन में पानी पीना अत्यन्त लाबकारी है, हलाकि बाल् तन में खाना बिलकुल ना खाएं ये नुक्सान दायक होता है तो दोस्तों ये दो थी जानकारी आपके जीवन से जुड़ी हुई आपको विडियो कैसा लगा दोस्तों हमें जरूर बताएं हमारे इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें जुड़े रहें चमतकारी तोटके के साथ